गणित एक ऐसा विशय है जो काफी बच्चों की समझ से बाहर होता है इसे पढ़ने और समझने में बच्चों के पसीने छूड़ जाते हैं कुछ बच्चे गणित में तेज होते हैं लेकिन कुछ इसमें कमजूर रहे जाते हैं यही बज़या है कि कई बच्चे गणित विशय के प्रिष्णों को होल करने में घंटोत समय बिता देते हैं कई बच्चे तो डर से गणित में कमंग लाते हैं लेकिन गणित हमारे देनिक जीवन के लिए बेहर ज़रूरी है फॉर्मूले बनाधारित ये विशय काफी दिल्चस्प है बस ज़रूरी है कि बच्चों को थोड़ा गाइड करके इस सब्जेक्ट को लेकर उनके मन में बने डर को दूर किया जाए इसके बाद गणित से दोस्टी हो जाएगी क्योंकि गणित एक बार समझ लेने से काफी आसानी से हल किया जा सकता है आज राश्ट्री एक गणित दिवस यानि की National Mathematics Day है चलिए जानते हैं कि आखिर क्यों मनाया जाता है ये दिवस मान गणितक की श्री निवास रामानुजन का जन 22 दिसम्मर 1887 को मदरास में हुआ था इस दिन को हर वर्ष राश्ट्री गणित दिवस की रूत में मनाया जाता है रामानुजन का पूरा नाम श्री निवास अयंगर रामानुजन है 26 परवरी 2012 को जब देश श्री निवास की 125 वी जैनती मनाने की तयारी कर रहा था उसी वर्ष बारत के तत्कालेंद प्रदान मंत्री मनमोन सिंग ने रामानुजन का गणित के प्रतिर समर्पन और विदेशों में भारत को विशिष्ट सम्मान दिलाने के लिए विशेश सम्मान देते हुए 22 दिसंबर के दिन राष्ट्री गणित दिवस के रूप में मनाने की घोशना की थी इसके बाद से प्रतियेक वर्ष 22 दिसंबर को राष्ट्री गणित दिवस के रूप में मनाया जाता है बात करें रामानुजन अवार्ड की तो रामानुजन अवार्ड युवा मैथेमेटिशियन को साल 2005 के बाद से हरवर्ष दिया जता है 2021 में कोलकाता इस्तित Indian Statistical Institute की प्रोफेसर नीरागुपता रामानुजन प्राइस फोर यंग मैथेमेटिशन से सम्मानित किया गया था प्रोफेसर नीरागुपता रामानुजन पुरसकार प्राप्त करने वाली तीसरी महिला है वेदी गनित या वेदी गनित संक्यात्मक गन्नाओं को शीगरता से हल करने की विदियो या सूत्रों का एक संग्र है इसमें 16 सूत्र जिने सूत्र काया जाता है और 13 उपसूत्र जिने उपसूत्र काया जाता है वे शामिल है जिनका उपयोग अंक गणित, बीज गणित, जामिती, केलकुलस, शंको विज्ञान आदी में समस्याओं को हल करने के लिए किया जा सकता है वैदिक गणित के सभी सोत्र और उपसोत्र प्रदर्शन करने में मदद करते हैं गणिती ये संक्रियाएं शिग्र एवं सटिकता से वैदिक गणित के लाब के बारें बात करें तो वैदिक गणित के मैथ्व को विबिन तरीकों से समझाये जा सकता है संक्यात्मक समस्याओं के सरली करण में वैदिक गणित का प्रियोग आदोनिक गण्ना में पद्धतियों से कई गुना तेज है कभी-कभी संक्यात्मक गण्नाओं को सरल बनाने की इस विदी में कागज और कलम की भी आवशक्ता नहीं होती है इस प्रकार वेदिक गणित सीखने से समय की बचत होती है और गणित के अधिक अनुप्रयोगों को सीखने में रूची भी बढ़ती है वेदिक गणित सुत्रों की अगर हम बात करें तो गणनाय आसान और संक्षिप्थ हो जाती है कम समय में सरली करण किया जा सकता है विद्यार्थियों को मानसिक तनाव कम होता है सूत्र आदारित विद्यों द्वारा प्राप्त परिणामों को सामान्य प्रक्रियाओं से आसानी से सत्यापित किया जा सकता है इन सूत्रों का प्रयोग करने वाले विध्यारतियों द्वारा तुरुटिया करने की संभावना नगन्य है सूत्रों के उपयोग से चात्रों को गणित विशय में अपने ग्यान और रूची को बैतर बनाने में मदद मिलती है और वैदी गणित मानसिक गणनाओं का उपयोग करके कठिन समस्याओं को हल करने में मदद करता है शिक्षा कवरेज के लिए स्पेशल डेस्क से राजस्तान कवरेज की रिपोर्ट